मैं बड़ा हैरान हूँ मुझे कुछ लोग ये कह रहे हैं तल से कि आप महीला विरोदी आप मीडिया के लोग इस बात को आज तोल तराजू करें और आप अपने कैमरे में जस्टिफाई करें और इसको टेलिविजन चैनल पर दिखाएं एक दफ़े गुडगावा के अंदर एक प्रोग्राम था जिस प्रोग्राम को किसी सोशल वेलफेर और्गनाईजेशन ने होस्ट किया और मुझे चीफ गेस्ट बुला लिया वहाँ पे ये सपना चोदरी मेडम जो है परफॉर्म कर रही थी और इनके परफॉर्म करने का जो पोस्टर था मेरा पोस्टर वहाँ लगावाद ये परफॉर्म करके चली गई तो मैं वहाँ चला गए और आप मीडिया के लोगों ने मुझे रोस्ट किया तीन दिन तक तवे से नहीं उतारा कि दिगविजे असलील डांस देख रहे है दिगविजे को शरम नहीं आई दिगविजे वहाँ च गए आप मीडिया के लोगों ने और बीजेपी के लोग यहां तक की मंत्री लेवल तक के लोग ये कहते रहे कि दिगवजे और इनकी पार्टी और इनके लोगों की सोच का जो कल्चर है वो ये असलील डांस है जबकि मुझे तो गयात भी नहीं था कि वो सपना चोटी वहाँ होंगी आप ये चप्चुनाव होते हैं और इस तरह के असलील डांस के करणन भी लोग बुलाते हैं सोच और कोई भी पार्टी हो तो मीडिया के लोग उन्हें रोस्ट करते हैं उन्हें तड़का लगाते हैं और उन्हें इस बात का आहसास करاتे हैं इल्म कराते हैं कि ये गलत हुआ ह दिगवजे चोटाला ने कल ये कह दिया कि ये जो सपना चोधरी है या इनका जो डांस है इनकी जो कला है वो वल्गर है मैं आग बिल्कुल स्पश शब्दों में कह रहा हूँ वो वल्गर है वो अशलील है वो हमारा कल्चर नहीं है वो हमारी सब्यता नहीं है क्या मैंने गलत कह दिया क्या और अगर मेरी बात को आप लोग गलत मान रहे हैं तो आप मीडिया के लोग सेल्फ कॉंट्रडिक्टरी हैं यानि आप जो कहते हैं अपनी बात को फिर आप नहीं मान रहे हैं तो या तो आप पहले गलत थे, या आज आप लोग गलत हैं, या बीजेपी के लोग कलते, इस बात का खुद आप लोग आप अइसास करें, मैं बड़े पुलाइटली रिक्वेस्ट करता हूँ मीडिया के लोगों से, कि या तो मुझे गलत पूरूर करें, या स्वेम इस बात को मानें कि वीजेपी ने जो फैसला सपना चोधरी को पॉलिटिकल प्लैटफॉम पे लिया है उनका अपना प्लैटफॉम हो सकता है पॉलिटिकल प्लैटफॉम सफेद कुड़ता पजामा पहन कर आपकी कुछ सीमाएं होती हैं, कुछ दाइरे होते हैं आज सपना चोदरी एक आइडल बनकर, पॉलिटिकल आइडल बनकर अर्याना को और या इस देश को विजन देंगी मैं मानता हूँ कि इस से ज़्यादा बेड़ागर करियाना की और इस देश की राजिन पिकन नहीं कुछा